स्टूडेंट्स, आज हम NCERT +1 का QUESTION 3.10 करेंगे। क्वेश्चन ये लिखा, a player throws a ball upward with an initial speed of 29.4 metre per second. A part of the question, what is the direction of acceleration during the upward motion of the ball? तो ए पार्ट देख लेते हैं। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी हमेशा डाउनवर्ड रहता है, तो उसकी डायरेक्शन हमेशा ही डाउनवर्ड रहेगी। इसका आंसर मिल गया। B part, what are the velocity and acceleration of the ball at the highest point of its motion? Highest point पे वेलोसिटी जीरो होगी, बिकॉज हाईएस्ट पॉइंट के बाद बॉडी रिटर्न होती है डाउनवर्ड। तो जब भी बॉडी रिटर्न होगी डाउनवर्ड क्यों होगी? वहाँ पे रेस्ट में आएगी तभी होगी ना रिटर्न। इसका मतलब हाईएस्ट पॉइंट पे वेलोसिटी जीरो होनी चाहिए। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी हमेशा vertical downward, that is 9.8 metre per second square होगा। ये आंसर भी मिल गया। C part, choose the x is equal to 0 meter and t is equal to 0 second to be the location and time of the ball at the highest point. Vertical downward direction to be the positive direction of x-axis and give the signs of position, velocity and acceleration of the ball during its upward and downward motion. Upward और downward, downward motion में दो चीजें बतानी है आपको। क्या क्या बताना है? देखिए, अपवर्ड मोशन में ये बताना है कि वेलोसिटी, वेलोसिटी नेचुरली नेगेटिव होगी अपवर्ड में। क्यों नेगेटिव होगी? क्योंकि अपवर्ड मोशन में आपका जो ये जो पोजीशन है वो नेगेटिव है, इसलिए नेगेटिव है because reference point top position ली हुई है। यहाँ पे, यहाँ पे एक्स जीरो है और टी जीरो है, तो इसका मतलब डिस्टेंस इस तरफ जो इंक्रीज करेगा वो पॉजिटिव माना जाएगा और इसके उल्टा जो होगा वो नेगेटिव होगा। इसलिए अपवर्ड मोशन में इस तरफ हम जा रहे हैं तो हम क्या करेंगे, पोजीशन नेगेटिव लेंगे, वेलोसिटी भी नेगेटिव लेंगे, लेकिन एक्सेलरेशन पॉजिटिव लेंगे। उसका कॉज सुन लीजिए क्या है। एक्सेलरेशन पॉजिटिव क्यों लेते हैं? उसका मेन, इसका जो रीज़न है वो यही है कि हम जो है वो इस तरफ की जो इंक्रीमेंट है वो पॉजिटिव ले रहे हैं और एक्सेलरेशन हमेशा इस तरफ रहता है डाउनवर्ड। ये कॉज है, इसको हम पॉजिटिव लेंगे। अब डाउनवर्ड मोशन की बात करते हैं। डाउनवर्ड में तो सारे ही पॉजिटिव होंगे। क्यों? क्योंकि एक्स इस तरफ इंक्रीज कर रहा है, रेफरेंस पॉइंट हमारा ये है, x equal to zero, t equal to zero, x positive होगा, we positive होगा, जी भी पॉजिटिव होगा, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, दोनों सारे ही तीनों पॉजिटिव हो गए। अच्छा, नेक्स्ट पार्ट जो क्वेश्चन का है वो ये है, to what height, D part, does the ball rise and after how long the ball return to the player. देखिए height v square minus u square equal to two A S, वो एस की जगह एच आएगा, तो यहाँ से हम हाइट निकालेंगे। तो ये हम देखते हैं नेक्स्ट पेज में कैसे होगा। देखिए हाइट हम यू की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे यहाँ पे, 29.4 मीटर पर सेकेंड। जी की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे, हमें हाइट मिल जाएगी 44.1 मीटर। अच्छा, अब पूछा गया कि टाइम कितना लगेगा उसको अपवर्ड जाने के लिए, देख लेते हैं। अपवर्ड जाने के लिए टाइम, टाइम लगेगा उसको 29.4 डिवाइडेड बाय 9.8 और ये आ गया 3.0204। और डाउनवर्ड आने के लिए टाइम जो है वो भी बराबर ही होगा, अपवर्ड और डाउनवर्ड में टाइम अलग-अलग थोड़ी होता है। अगर एयर रेजिस्टेंस को हम नेगलेक्ट करें, जो कि क्वेश्चन में कहा गया है, तो जितना टाइम असेंडिंग में लगता है उतना डिसेंडिंग में लगेगा। असेंडिंग और डिसेंडिंग टाइम इक्वल होता है, इसलिए हम डबल कर देंगे, यानी कि 3.024 का डब-, डबल करेंगे, 6 सेकेंड्स आएगा। ये 6 सेकेंड्स जो है टोटल टाइम है जब बॉल उसके हाथ में दोबारा आ जाएगी, यानी कि रिटर्न बैक होगी। Okay students.